दोस्तो आज बात बॉलीवुट के हिट गायक महंदर कपूर जी की हम बात कर रहे हैं 1959 में बनी फिल्म नवरंग के एक सुपर हिट गाने की जिसमें आशा भोसले जी ने महंदर कपूर जी का पूरा साथ दिया था ये किस्सा खुद महंदर कपूर जी ने एक FM प्रोग्राम में सुनाया था फिल्म नवरंग को डारेक्ट किया था वी शांताराम जी ने और म्यूजिक था सी राम चंदर जी का और जिस गाने की मैं बात कर रहा हूँ वो है आधा है चंदर मा रात आधी रहना जाए तेरी मेरी बात आधी दोस्तो ये गीत लिखा था भरत व्यास जी ने तो जब इस गाने की रिहरसल चल रही थी आशा जी और महंदर कपूर जी गा रहे थे माइक्रोफोन पर तब म्यूजिक डायरेक्टर सी रामचंदर जी एकदम कट कट बोल दिया करते थे अब ना तो आशा जी समझ पाई ना महंदर कपूर जी के सी रामचंदर जी कट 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 क्यों बोल रहे है गाना तो ठीक टाक चल रहा है कई बार री टेक हुआ फिर रामचंदर जी आशा जी के पास आए और मराठी में बोले कि लगता है आज हम ये गाना नहीं कर सकेंगे मुझे लगता है कि महंदर नर्वस हो गया है क्योंकि ये महंदर का पहला गाना है ये नहीं कर पाएगा इसकी आवाज वहां तक नहीं पहुँच रही है जबकि आशा तुम्हारी आवाज वहां तक बहुत अच्छे तरीके से आ रही है तब आशा जी ने कहा कि नहीं ऐसा तो नहीं है ऐसा तो हो ही नहीं सकता क्योंकि महं महंदर की आवाज थीक से आ रही है। और वो अच्छा गह रहे हैं मगर सी राम चंदर जी बोले, ऐसा तो Oo ही नहीं सकता, महंदर की आवाज यहां नहीं पहुच रही है। तब आशा भुजले जी ने कहा कि अगर आपको ऐसा लगता है तो आप महंदर कपूर जी की आवाज यहां से सुन लीजिए तब सी राम चंदर जी ने सारे औरकेस्टर को पास में बुलाया और महंदर कपूर जी की आवाज सुनी तो वो बोले कि ये तो एकदम ठीक गा रहा है तो फिर प्राब्लम कहा है फिर जब चेक किया गया तो देखा कि जो केबल माइक्रो फोन से जुड़ी हुई होती है उसका प्लग ठीक से नहीं लगा हुआ है जब प्लग ठीक से लगाया गया तो महंदर कपूर जी की आवाज एक दम से परफेक्ट वहां पहुँचने लगी और ये गाना आदा है चंदरमा रात आदी सही ढंक से रेकार्ड हो पाया और एक सुपर हिट गाना साबित हुआ दोस्तो महंदर कपूर जी का कहना था कि अगर सी राम चंदर जी उस दिन मुझे नहीं सुनते और रिकार्डिंग कैंसल कर देते तो मेरा तो करियर ही खतम हो जाता लेकिन इसमें आशा भोसले जी का बहुत बड़ा हात रहा उन्होंने महंदर कपूर जी का पूरा साथ दिया तो इस तरह से ये गाना बना इस गाने का लिंक मैं डिस्किप्शन में दे रहा हूँ दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर जरूर कर देना थैंक यू वेरी मच मेरे साथ जुड़े रहने के लिए